नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है अपने YouTube channel science by Silodh में। तो चलिए परमपिता परमात्मा और सरस्वती माता का आशीर्वाद लेकर वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की हमारी वीडियो का पहला क्वेश्चन है बच्चों कि निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंगों का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक है? यानी विद्युत चुंबकीय तरंगों का अर्थ है बच्चों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पार्ट जिसकी वेवलेंथ क्या है सबसे ज़्यादा है। तो वेवलेंथ कौन से पोर्शन की ज़्यादा है बच्चों? देखो पराबैंगनी विकिरणें, सूर्य की रोशनी, गामा किरणें और अवरक्त किरणें। तो हमारे पास क्या है, अवरक्त किरणों की यहाँ पर जो तरंग दैर्ध्य है वो क्या है, सबसे ज़्यादा है। ठीक है, तो चलिए हमारे पास जो क्वेश्चन पूछा गया था इसका आंसर क्या है, अवरक्त किरणें। तो पराबैंगनी किरणें, गामा किरणें, गामा किरणों के बाद क्या आती है आपके पास, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन। अल्ट्रावायलेट के बाद सूर्य की रोशनी यानी जो विजिबल रीजन है तुम्हारा, उसके बाद तुम्हारे पास आती है बच्चों इंफ्रारेड। यानी हमारे पास ये एनर्जी का ऑर्डर है और वेवलेंथ का इससे क्या होता है, उल्टा ऑर्डर होता है। तो इंफ्रारेड की वेवलेंथ क्या होती है इनमें सबसे ज़्यादा है यहाँ पर। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किस धातु का गलनांक सबसे अधिक है? ऑस्मियम का है, टंगस्टन है, मोलिब्डेनम है, एल्यूमिनियम। तो हमारे पास सबसे ज़्यादा गलनांक किसका है, टंगस्टन का है, लगभग 3500 डिग्री सेल्सियस के करीब जाता है। क्लियर। ऑस्मियम वैसे क्या है, सबसे भारी धातु है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कि सबसे हल्की धातु कौन सी है? तो सबसे हल्की धातु आपके पास लिथियम है। कौन सी है? लिथियम, जिसका एटॉमिक नंबर कितना आपके पास तीन है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लिथियम आयन बैटरी कहाँ पे यूज होती है? तो लिथियम आयन बैटरी बच्चों जिसका यूज हम करते हैं मोबाइल फ़ोन, मोबाइल फ़ोन की बैटरी किसकी बनी होती है, लिथियम आयन की बैटरी बनी होती है। और इरिडियम है जिसका घनत्व सबसे ज़्यादा होता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कि हमारे पास ध्वनि की गति सर्वाधिक होती है किसमें? तो ध्वनि की गति सर्वाधिक किसमें होती है? आपके पास स्टील में होती है। सबसे कम पूछे तो किसमें होती है? निर्वात में होती है। ऑर्डर बता देता हूँ, यानी जो वैक्यूम है निर्वात, निर्वात में जो ध्वनि की चाल है वो कितनी होती है? शून्य। वायु में आपके पास क्या होती है उसके बाद ज़्यादा, जल में उससे ज़्यादा, और स्टील में क्या इनमें सबसे ज़्यादा है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जब किसी धातु को गर्म किया जाता है तो उसका घनत्व क्या होता है? तो देखो डेंसिटी और टेम्परेचर एक दूसरे के साथ क्या होती है बच्चों, रेसिप्रोकल होती है। यानी तापमान और घनत्व एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो आपके पास आंसर क्या आएगा यहाँ, कम हो जाता है कि जब भी धातु को गर्म किया जाता है तो उसका घनत्व क्या होगा, तो घनत्व घटता है तो तापमान बढ़ता है। या ऐसे याद रख सकते हो, डेंसिटी को रो से डिनोट किया जाता है, रो उल्टा चलता है बच्चों किसके साथ, टेम्परेचर के साथ। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, लाल रंग का गुलाब हरी रोशनी में कैसा दिखाई पड़ता है? तो वो आपको कैसा नजर आएगा बच्चों, ब्लैक। कैसा नजर आएगा, ब्लैक। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कि दूध की शुद्धता किस यंत्र द्वारा नापी जाती है। तो देखो, दूध के अंदर शर्करा कौन सी होती है बच्चों, आपको पता है लैक्टोज। कौन सी होती है? लैक्टोज। तो हमारे पास इंस्ट्रूमेंट इसी शर्करा के नाम पे रखा गया है जिसका नाम क्या है? लैक्टोमीटर। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कि डायनमो का कार्य क्या है। तो डायनमो क्या करता है बच्चों? यांत्रिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करता है, यानी conversion of mechanical energy into electrical energy. क्या करता है ये? मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल में बदलता है। चलिए, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो वो किसने किया था बच्चों? जे एल बेयर्ड ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, हड्डियों और दांतों में जो रासायनिक पदार्थ विद्यमान रहता है उसे क्या कहते हैं? Calcium phosphate. क्या होता है बच्चों वो? कैल्शियम फॉस्फेट, यानी C A three P O four twice. तो ये हमारे पास क्या है बच्चों? कैल्शियम है फॉस्फेट। क्लियर। तो चलिए नेक्स्ट, लोहे के पाइप जिनके पानी की सप्लाई की जाती है पर जस्ते की परत इसलिए चढ़ाई जाती है कि जंग ना लगे, इस परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? यानी लोहे पर जस्ते की परत को चढ़ाना क्या कहलाता है बच्चों? यसद लेपन। क्या कहलाता है? यसद लेपन, जिसे हिंदी में कहा जाता है और इंग्लिश में आप इसे क्या कहते हो? गैल्वेनाइजेशन। क्या कहते हो? गैल्वेनाइजेशन। और यसद लेपन के साथ एक नाम और भी होता है, जस्तीकरण। एक नाम क्या लिया जाता है? जस्तीकरण। और इंग्लिश में आप बोलो तो इसे गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। तो किस अम्ल का प्रयोग निर्जलीकारक के रूप में किया जाता है? यानी ऐसा कौन सा एसिड जिसे केमिस्ट्री के अंदर या रिएक्शन के अंदर डिहाइड्रेटिंग एजेंट के तौर पे यूज किया जाता है, वो आपके पास सल्फ्यूरिक एसिड है। याद रखना बच्चों, डिहाइड्रेटिंग एजेंट अगर एसिड के रूप में पूछे तो कौन है हमारे पास? सल्फ्यूरिक एसिड है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कहता है विलेय को विलेय से पृथक किया जा सकता है। तो विलेय को विलेय से पृथक, यानी विलेय क्या होता है बच्चों? सॉल्यूट। और विलयन क्या होता है आपके पास? सॉल्यूशन। तो विलयन से विलेय को अलग किया जा सकता है किस विधि द्वारा? तो वो आपका निस्पंदन के द्वारा है, यानी फिल्ट्रेशन, वाष्पीकरण के द्वारा है, या इवोपोरेशन के द्वारा है, या अवसादन के द्वारा है। तो वो सिर्फ किससे अलग किया जा सकता है? इवोपोरेशन, वाष्पीकरण के द्वारा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी गैस वायुमंडल में नहीं है? नाइट्रोजन, हीलियम, क्लोरीन और क्रिप्टन। तो हमारे पास जो वायु <coughs> मंडल में मौजूद नहीं है वो कौन सी नहीं है बच्चों? क्लोरीन। यानी क्लोरीन क्या है कि बिल्कुल भी वायुमंडल में नहीं पाई जाती। तो पोटेशियम क्लोरेट को गर्म करने पर क्या प्राप्त होता है? पोटेशियम क्लोरेट होता है क्या बच्चों? सी के सी एल ओ थ्री होता है। और याद रखना, जब हम के सी एल ओ थ्री को गर्म करते हैं तो क्या बनता है? के C L plus O two बनता है। तो यानी आपके पास ऑक्सीजन गैस पैदा होती है। क्या होती है? ऑक्सीजन गैस निकलती है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट, समुद्र के पानी से नमक निकालने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि अपनाई जाती है? यानी समुद्र से हमें साल्ट ऑब्टेन करना है तो which process to be used, vaporisation, यानी क्या यूज करते हैं? वाष्पीकरण। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रक्रिया द्वारा तेल को वेजिटेबल घी में परिवर्तित किया जा सकता है? तो वो विक्रिया कौन सी है बच्चों? हाइड्रोजनीकरण, हाइड्रोजिनेशन। किस गैस का यूज होता है इसमें? हाइड्रोजन का। और कैटालिस्ट कौन सा होता है? निकल। क्लियर? चलिए नेक्स्ट, कि सिरके की प्रकृति अम्लीय किसके कारण होती है? तो सिरका जो होता है वो एक घोल है जिसमें अम्लीय प्रकृति किसके कारण होती है? एसिटिक अम्ल, जिसे आप लोग C H three C O O H कहते हैं। इसका नाम क्या है वैसे? एसिटिक अम्ल। और वैसे इसको क्या कहते हैं? एथेनोइक अम्ल। क्या कहते हैं? एथेनोइक अम्ल। और इसका एक नाम और याद रखना है बच्चों, ग्लेशियल अम्ल। क्या होता है? ग्लेशियल अम्ल होता है, इसे ग्लेशियल अम्ल भी कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पॉलीथीन का औद्योगिक उत्पादन किसके बहुलीकरण, यानी किसका पॉलीमराइजेशन करें हम जिससे हमें पॉलीथीन मिल जाए, तो वो होता है इथाइलिन। क्या होता है? Ethylene, C two H four, इसे कहते हैं बच्चों इथाइलिन। एक होता है एथिलीन और एक होता है इथाइलिन, ठीक है, दोनों में फ़र्क है बच्चों। एथिलीन का अर्थ होता है वो आपके पास ट्रिपल बॉन्डिंग में आ जाता है, जिसे हम एसिटिलीन भी कहते हैं। खनिजों एवं चट्टानों में कौन सा तत्व सबसे अधिक पाया जाता है? तो खनिजों और चट्टानों में जो सबसे अधिक मिलता है वो क्या मिलता है आपको? कार्बन तत्व मिलता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट, सबसे अधिक यौगिक किस तत्व द्वारा हाइड्रोजन के साथ बनाए जाते हैं? तो कौन से तत्व बनते हैं बच्चों? हाइड्रोकार्बन। तो वो कौन बनाता है आपके पास? कार्बन। तो हाइड्रोकार्बन तत्व सबसे ज़्यादा बनते हैं। क्लियर? चलिए, गुब्बारों में हाइड्रोजन की अपेक्षा हीलियम भरना अधिक उपयोगी माना जाता है क्योंकि, तो हाइड्रोजन ज़्यादा भरी नहीं जाती कि गुब्बारों में हाइड्रोजन की अपेक्षा क्या भरी जाती है? हीलियम। तो हाइड्रोजन को रिजेक्ट करके हीलियम क्यों भरी जाती है? इसका रीज़न है बच्चों कि यह हवा के साथ मिलकर विस्फोट मिश्रण नहीं बनाती, तो इससे विस्फोट नहीं होता। हाइड्रोजन जो है वो एक विस्फोटक गैस है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट, कार्बनिक पदार्थों को सड़ने पर जो मर्सी मार्सी गैस उत्पन्न होती है, अधिकांश कोयला खदानों में भी पाई जाती है, उस गैस का नाम क्या है? तो वो गैस कौन सी है बच्चों आपके पास है?
मीथेन है, जिसे हम क्या कहते हैं? सी एच फोर कहते हैं। क्लियर? चलिए, बैटरी बनाने में किस अम्ल का उपयोग किया जाता है? तो बैटरी बनाने में हम किस अम्ल का उपयोग करते हैं? सल्फ्यूरिक अम्ल, यानी कितने परसेंट लिया जाता है? ये अड़तीस परसेंट लिया जाता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किण्वन प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका उत्पादन आवश्यक रूप से होता है? तो वो किसका होता है? इथाइल अल्कोहल का होता है, C two H five O H. यानी फ्रेगमेंटेशन प्रोसेस के अंदर, फर्मेंटेशन प्रोसेस के अंदर क्या चीज़ बनती है? शुगर से आपके पास इथाइल अल्कोहल, यानी इथाइल अल्कोहल को एथिल अल्कोहल भी कहा जाता है। क्लियर? चलिए, प्राकृतिक रबड़ को कठोर तथा उछालने योग्य बनाने के लिए किस पदार्थ को मिलाया जाता है? तो वो किसको मिलाते हैं? हम गंधक को मिलाते हैं। किसको मिलाते हैं? गंधक यानी सल्फर। क्लियर? और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं बच्चों की जिसमें रबड़ को गंधक के साथ मिलाया जाता है, तो हम उस प्रोसेस के ऊपर बहुत चीज़ पढ़ते भी हैं, तो आप उसका मुझे कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर देंगे। क्लियर? चलिए नेक्स्ट, सोडियम को मिट्टी के तेल में क्यों रखा जाता है? क्योंकि सोडियम क्या करता है बच्चों, हवा में इसका ऑक्सीकरण होने लगता है। तो यानी सोडियम को जैसे हवा में रखोगे, ऑक्सीकरण के कारण आग पकड़ लेता है। चलिए, गन पाउडर मिश्रण होता है किसका? तो गन पाउडर, गन पाउडर क्या होता है बच्चों, आपके पास बारूद की तरह ही है। गन पाउडर में एक चीज़ होती है पोटासियम नाइट्रेट। क्या होता है? Potassium nitrate. Potassium nitrate का अर्थ है सोरा। क्या होता है? सोरा। दूसरी चीज़ होती है गंधक, और तीसरी चीज़ होती है लकड़ी के कोयले यानी लकड़ी का चारकोल। तो आपके पास क्या यूज किया जाता है बच्चों? सोरा प्लस गंधक, और क्या यूज करते हैं? लकड़ी के कोयले। और जो ये नाइट्रेट है इसका नाम क्या है आप लोग मुझे बताओगे? पोटासियम नाइट्रेट को कौन सा सोरा कहते हैं? ये पिछली बार आईआरबी में क्वेश्चन आया था। और साथ में मुझे आप ये भी बताओगे सोडियम नाइट्रेट को कौन सा सोरा कहते हैं। तीसरा क्वेश्चन और दे रहा हूं बच्चों आपको, कैल्शियम नाइट्रेट को हम कौन सा सोरा कहते हैं? इन तीनों के स्पेशल नाम है, देशों के ऊपर नाम रखे गए हैं, आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अब किसी रासायनिक यौगिक की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? तो देखो, अगर आपसे पूछ ले कि तत्व की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, यानी एलिमेंट की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, तो तो आप लिखेंगे एटम। क्या लिखेंगे? एटम। और उसके बाद अगर आपसे पूछता है रासायनिक यौगिक, रासायनिक यौगिक का अर्थ है बच्चों कंपाउंड। केमिकल कंपाउंड की सबसे छोटी यूनिट क्या होती है? तो मॉलिक्यूल होती है। क्या होती है? अणु। क्लियर? चलिए, हाइपो जिसका उपयोग फोटोग्राफी में होता है, हाइपो सॉल्यूशन, हाइपो विलयन का प्रयोग फोटोग्राफी में होता है। रासायनिक तौर पर क्या कहलाता है? सोडियम थियोसल्फेट कहलाता है बच्चों। क्या कहलाता है? Sodium thiosulphate. फॉर्मूला क्या होता है? N S two O three और इसके साथ फाइव मॉलिक्यूल क्या होते हैं? वाटर के होते हैं। तो ये होता है बच्चों आपके पास सोडियम थियो सल्फेट, जिसे हाइपोविलन कहा जाता है। आप प्राकृतिक रूप से फलों को पकाने के लिए किस गैस का उपयोग होता है? तो एसिटिलीन का यूज करते हैं, या एथी एसिटिलीन की जगह बच्चों अगर आपके पास एथिलाइन एथाइन आ जाए, क्या आ जाए? एथाइन या एथाइन वर्ड आ जाए एसिटिलीन की जगह, तो वो भी होता है बच्चों। कई बार कंफ्यूजिंग हो जाती है, मिस मिसअंडरस्टैंडिंग भी होती है वर्डिंग के अंदर, तो वो भी याद रख लेना जो टाइप कर रखे हैं। तो एथाइलिन आपके पास क्या होता है? सी टू एच फोर होता है। और एथाइन आ जाए, एथाइन या इथाइन आ जाए तो वो भी आपका आंसर सही है बच्चों। और वैसे क्या है, एक होती है एसिटिलीन और एक होती है एसिटाइलिन, ठीक है, तो ये भी फर्क थोड़ा ध्यान रखना है बच्चों। तो आपके पास यहाँ ऑप्शन क्या है? एसिटिलीन है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तत्काल शक्ति के लिए खिलाड़ी किसका उपयोग करता है? तो तत्काल के लिए वैसे तो क्या होता है बच्चों, ग्लूकोज होता है। क्या होता है? ग्लूकोज। लेकिन यहाँ पे ग्लूकोज नहीं है, आंसर क्या है? सुक्रोज। तो सुक्रोज का क्या करते हैं वो उपयोग करते हैं। चलिए निम्नलिखित में से सबसे अधिक कोमल कौन सा है? तो टेरिलियम है। देखो बच्चों टेरिलियम आपका क्या है कि एक तरह से रेशा है। पुखराज आपका होता है टोपाज। पुखराज क्या होता है आपके पास? टोपाज। टोपाज आपसे हीरे से थोड़ा ही कम कठोर होता है, वैसे बहुत कठोर होता है। हीरा सबसे ज़्यादा होता है, टोपाज उससे ज़्यादा है, फिर उसकी फिटकरी और फिर क्या है? टेरिलियम है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कण द्वारा चले मार्ग की प्रकृति निर्धारण होती है। तो यानी कण द्वारा चले मार्ग की प्रकृति निर्धारित होती है, यानी कोई भी पार्टिकल है जिस पाथ पे वो ट्रैवलिंग करता है तो उसका नेचर हमें किससे पता चलता है? त्वरण से, वेग से, विस्थापन से या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपके पास बच्चों एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो उसकी प्रकृति हमें पता चलती है वो किससे चलती है, तो यहाँ इनमें से कोई नहीं है। ना तो हम उससे त्वरण से पता लगा सकते हैं कि उसकी प्रकृति कैसी है, ना हम उसका वेग से पता लगा सकते हैं, ना हम उसके विस्थापन से पता लगा सकते हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा असंरक्षित बल है? तो निम्नलिखित में से असंरक्षित यानी सं, असंरक्षित नहीं है, असंरक्षित बल है, यानी जो नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है। तो देखो गुरुत्वाकर्षण है, ठीक है, अंतर परमाणुवीय बल है और स्थिर वैद्युत बल है, ये सारे कंजर्वेटिव है। बचा कौन सा आपके पास? सयान बल यानी विस्कस फोर्स, ये आपके पास असंरक्षित बल है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, एटम बम की खोज किसने की थी? तो ऑटो हन ने, यानी ऑटो हन ने क्या न्यूक्लियर फिजन की डिस्कवरी की है, जिससे उसने पता लगाया किसका, एटम बम का। पहले एटम बम उन्होंने तैयार किया। वायुमंडलीय दाब नापने वाला यंत्र कौन सा है? तो वायुमंडलीय जो दाब मापा जाता है किससे मापा जाता है? बैरोमीटर से। और इसमें लिखा होता है कि बैरोमीटर के अंदर धातु कौन सी प्रयोग होती है, तो वो कौन सी प्रयोग होती है? पारा। यानी बैरोमीटर के अंदर जो तरल पदार्थ भरा होता है वो क्या भरा होता है? पारा। और इसमें यह भी आता है कि जैसे जैसे बैरोमीटर में पारा एकाएक नीचे गिरता है तो क्या दर्शाता है? मौसम की खराब होने की आशंका दर्शाता है। और पारा अगर धीरे धीरे चढ़ता है तो मौसम क्या रहता है? शुष्क। पारा एकदम जब गिरता है तो उस जगह का दाब क्या हो जाता है? निमन। और बाहरी दाब क्या हो जाता है? ज़्यादा। तो जिससे तूफान आंधी आने की क्या आशंका सबसे ज़्यादा होती है। यही कारण है कि समुद्र में साइक्लोन उठते हैं तो अंदर का दाब क्या होता है? कम, और बाहर का क्या होता है? ज़्यादा। चलिए, दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापी जाती है ये बता दिया बच्चों आपको, लैक्टोमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पास, टॉलमी पृथ्वी का सिद्धांत है कि, कि टॉलमी का जो पृथ्वी का सिद्धांत है वो क्या है कि पृथ्वी ब्रह्मांड का केंद्र और सूर्य उसके चारों ओर चक्कर लगाता है। पृथ्वी ब्रह्मांड का केंद्र नहीं है और सूर्य उसके चारों ओर चक्कर नहीं लगाता है। पृथ्वी परिक्रमण के साथ साथ परिभ्रमण भी करती है। पृथ्वी सूर्य का उपग्रह है। तो इसमें यह है बच्चों कि पृथ्वी ब्रह्मांड का केंद्र था टॉलमी के अनुसार और सूर्य उसके चारों ओर चक्कर लगाता है। ये बात लिखी थी किसने? टॉलमी ने। चलिए, अंतरिक्षीय दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो यानी आपके पास टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप सबसे पहले किसने खोजा था? आपको गैलीलियो गैलीलियाई ने खोजा था। नेक्स्ट, बल्ब का आविष्कार किसने किया था? एल्वा एडिसन ने किया था। किसने किया था? एल्वा एडिसन ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि स्ट्रेप्टोमाइसिन की खोज किसने की थी? वॉक्समैन ने की थी बच्चों। स्ट्रेप्टोमाइसिन आपके पास कौन सी औषधि है ये आप मुझे बताओगे, और स्ट्रेप्टोमाइसिन किस प्रकार के जीवाणुओं से या किस प्रकार के कवक से प्राप्त होती है ये भी आप मुझे बताएँगे। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, शक्ति का मात्रक क्या है बच्चों? वाट। वैसे पावर क्या होती है? Work done per unit time. तो पावर जो होती है उसकी शक्ति क्या, इकाई क्या होती है? वाट होती है। और ऊपर यहाँ वर्क डन है तो जूल पर क्या लिखोगे? सेकंड। तो आपको याद रखना है एक वाट अगर पूछ ले आपसे तो कितना होता है? एक जूल पर सेकंड होता है। ये आपके पास याद रखना है। और नेक्स्ट, एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? रॉन्टजन ने किया था एक्सरे की डिस्कवरी। चलिए, छापे खाने का आविष्कार किसने किया था? यानी प्रिंटिंग डिस्कवर्ड बाय, तो विलियम कैक्सटन ने आपके पास छापे खाने का आविष्कार किया था। सापेक्षता के सिद्धांत की खोज किसने की थी? यानी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, वो इंसान कौन है? आइंस्टीन, जिसने यहाँ से कंसेप्ट निकाला था E is equal to M C square. और एक लैग्रेंजियन सिद्धांत था M is equal to M naught by root one minus V square by C square, ये भी याद रखना है। चलिए नेक्स्ट, अंधों के पढ़ने के लिए लेखन पद्धति का आविष्कार किसने किया था? तो वो लुई ब्रेल ने किया था, जिसे ब्रेल लिपि भी कहते हैं। चलिए डीएनए की खोज किसने की थी? वाटसन एंड क्रिक ने की थी। डीएनए मॉडल किसने दिया था? वाटसन एंड क्रिक ने दिया था। नेक्स्ट, फाउंटेन पेन का आविष्कार किसने किया था बच्चों? तो वाटरमैन ने किया था फाउंटेन पेन का। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? ये क्वेश्चन थोड़ा जबरदस्त है। Electronic computer in adding is by the JP Eckert. ये क्वेश्चन याद रखना, चार्ल्स बेबे आंसर मत लगा देना बच्चों कि इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? जेपी एकर्ट्स ने किया था। आगे, माइनर सेफ्टी लैंप की खोज किसने की थी? तो माइनर सेफ्टी लैंप की खोज हम्फ्री डेवी ने की थी, जिन्होंने कैल्शियम और सॉरी कैल्शियम सोडियम की भी खोज की है। जो हम्फ्री डेवी है उन्होंने इन तत्वों की भी खोज की थी। ऑटो हन किस आविष्कार से संबंधित थे? तो ऑटो हन ने जो खोज की थी वो किसकी की थी? परमाणु बम की। और परमाणु बम किससे संबंधित है या नाभिकीय है? विखंडन से। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वोल्ट किसका मात्रक है? तो वोल्ट आपका किसका मात्रक होता है? विभवांतर। विभवांतर को हम क्या कहते हैं? पोटेंशियल डिफरेंस। क्या कहते हैं? पोटेंशियल डिफरेंस या पोटेंशियल। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने वंशानुगति के सिद्धांतों की खोज की थी? यानी हेरिडिटी प्रिंसिपल की जो डिस्कवरी की है वो किसने की थी? ग्रेगर मेंडल ने की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पेनिसिलिन का आविष्कार किया था किसने? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। और मैंने बताया भी था कि पेनिसिलिन जो निकाली जाती है वो किससे निकाली जाती है बच्चों? कवक से निकाली जाती है, फंगस से निकाली जाती है और पेनिसिलियम नोटेटम नामक निकाली जाती है। तो चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था? तो चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था? एडवर्ड जेनर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है बच्चों? तो प्रकाश वर्ष आपका किसका मात्रक है? दूरी का मात्रक है, याद रखना। और वैसे प्रकाश वर्ष होता क्या चीज़ है कि सूर्य के प्रकाश के द्वारा, याद रखना, सूर्य के प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को हम क्या कहते हैं? एक प्रकाश वर्ष कहते हैं। यानी एक साल के अंदर एक ईयर में जो लाइट आपकी डिस्टेंस ट्रेवल करती है उसे हम क्या कहते हैं? लाइट ईयर कहते हैं। इसको डिनोट किससे किया जाता है? एल वाई से किया जाता है प्रकाश वर्ष को। और मात्रक किसका है? ये दूरी का। तो आप मुझे बच्चों कमेंट बॉक्स में ये बताओगे कि एक लाइट ईयर कितने मीटर के इक्वल होता है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आप जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में दोगे, प्लस ये भी दोगे कि दूरी का सबसे बड़ा मात्रक कौन सा है।
क्या बोला है मैंने? दूरी का सबसे बड़ा मात्रक कौन सा है? और उसके साथ आपको एक बात और बतानी है, एक खगोलीय इकाई दूरी किसके बराबर होती है और यह दूरी किन दो ब्रह्मांडीय पिंडों के बीच होती है। क्लियर? तो चलिए बच्चों, आज की वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।